हेलो दोस्तों कैसे आप लोग एंजॉय कर रहे हैं मार्केट को सत्रह आजार के उपर क्रॉस हो गया है और बैंक निप्टी ने भी एक अच्छी खासी बड़त ली है और सब जगा हरारा दिख रहा है और ऐसे में ही दो नए आपियोज मार्केट में आया हैं और भी इस मैंने क पिर लेकर आया हूँ आई पी रिव्यू और आज हम करेंगे दो आई पियोज का रिव्यू और जो है कि एक है जिसमें में अर्गनिक्स का और दूसरा है विजया डाइगनोस्रिक्स का मैं राकेश रेजा आपके लिए राकेश रेडिंग सिस्टीम तदा ग्रोथ फैक्टर कैपिटल सर्विसेस LLP के तरफ से हाजिर हूँ और इसके पहले कि हम आगे बड़े मैं डिस्क्लेमर देना जाता हूँ कि मैं कोई सेवी रेजिस्टर या सेवी सर्टीफाइड पैनलिस्ट या एडवाइजर नहीं हूँ जो मैं यहां आपको बताने जा रहा हूँ वो मेरे है अपने विचारेख अपनी समझ के लीजे जिए इन्वेश्टमन एडवाइजर के साथ मिल वाइजे ना हूँ कि यह के वल मैं U qemm इसमें जो भी अपनी राय बनाना है अब उसके लिए आप से जिमेदर होगे तो चलो आगे बढ़ते हैं पहले बात करते हैं विजा डाइनोसिक की तो इसमें क्या अच्छा है देखिए इसके बैसिकली 80 के आसपास रेडियोलोजी सेंटर से और जारा रेफरेंस लैबरेटरी यह अपना आप में एक सबसे बड़ी और सबसे तेजी से बढ़ने वाली डियागनोसिक चेन है साउथ इंडिया की स्ट्रॉंग टेकनिकल अच्छी नहीं है इनके वास में जो टेकनलोजी जो है वह बहुत ही स्ट् सब्सक्राइब करेंगे इसके पहले भी एक कृष्णा डियागनोसिक का आया था और इसके तो यह जो है इसके पहले भी स्ट्राइब की बहुत सारी कंपनी मार्केट में अब अबेलेबल हैं तो इनका जो कंपेटिशन है यह काफी जादा है आप डॉक्टर लालपत लाप सब्सक्राइब को या मैट्रापोलिस या थाइरो केर बहुत सारी कंपनी यह तो कंपेटिशन बहुत ज्यादा है फिर इनका जो 92 परसेंट का बिजनेस जो है वो केवल एक ही सीटी से आ रहा है वो है है हिद्राबाद तो यह बहुत बिजनेस तीन-चार से स्टेट में है द दालंगाना और हैदरबाद में है लेकिन मेजर बिजनेस जो इनका आ रहा है वो केवल एक सीटी से आ रहा है फिर यह पूरा 100% इसका मतलब यह जो पैसा आने वाला है मार्ट यह कंपनी के किसी काम में नहीं आने वाला है यह केवल और केवल काम में आएगा यह केवल अच्छली जो प्रमोटर से वह अपनी इक्वीटी को डायलूट कर रहे हैं वह वह इक्वीटी अपनी बेच रहे हैं और इस तरह से एक्शुली कंपनी को कोई डायरेक्ट बेनिफिट इसका नहीं होने वाला है तो यह वह प्रोज और कॉन्स उसके बाद में अग अगरम बल को देके और आपने मार्ण अच्छा सुदा रहा है और साल इनका मार्ण अच्छा होते हां तो यह छी अच्छी चीज भी है अब इसको यह है यह आज अलड़ी लाउंच हो चुका है तीन सेप्टेंबर मतलब फ्राइड़े तक यह खुला रहाएगा इसका फेस वैल्य एक रुपए है 522 और 531 के बीच में आप किसी भी लेवर पर इसका पोट कर सकते हो तो क्या इसको आपको लेना चाहिए तो हम लोग इसकी बात चर्चा आखरी में करेंगे दोनों स्टॉक की एक साथ तो आगे का है जो अभी अभी हम लोग ने देखे काफी सारे केमिकल बेस कंपनी अभी अभी लिस्टेड होई है और मैर्केट में ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं तो यह पहले सब चीज़ लेकिन इनके जो इनके फक्ष में जो बाग जाती है जो इनके फेवर में जाती है वो है कि इनके पास में आपने कुछ ऐसे प्रोड़क्ट में यूज उते हैं और इनका जो पॉट्फोलियो है वह बहुत स्ट्राउंग है चार सो पचाज डिफ्रेंट टाइप के इंटेमेट्वेस्ट बनाते हैं जो डिफ्रेंट सत्राइट अलग-अलग बीमारियों के लिए यूज उते हैं पिर इनका जिवाफिकल प्रेजित भ तो यह दिखने में बहुत बढ़िया लग रही है सब चीज अच्छा है अच्छी चीज क्या नहीं है यह बहुत चोटी है और और इनका अभी छोटी होने के बावज़ूत यह अपने 62 परसेंट को ही यूटिलाइज कर पा रहे हैं यह मेरे थोड़ा सा समस्थेगार है यह क्यों नहीं काम कर पा रहे हो तो यह एक इसके देखेंगे तो हमको दिखता है कि अच्छी खासी बड़ोत्री हुई है और कंपनी बहुत अच्छी है कि तो इसको जो यह भी आज लांच हो चुका है तीन तारिक तक यह भी खुला रहेगा दस रूपैस का वेसिकली फेस फैल्यू है और च्छेसो तीन से च्छेसो दस यह जो प्राइज बेंड इसमें आपको अपलाए करना है अब बात आती है क्या आपको इसमें इंवेस्ट करना चाहिए दोनों में से किसी में भी या इसको छोड़ देना चाहिए तो यह जो भी है देखें क्या है कि कंपनी दोनों अच्छी है लेकिन जो विजय डाइन विजय डाइनसिक है उसके साथ में अगर हम बात करें तो वह बहुत एक ऐसे मार्केट में हैं जहां उसका मार्केट का परसेंटेज बहुत चोटी सिटी में ही वह काम कर रहे हैं उनको एक्सपांशन क कर रहे हैं वह एक्सपांशन के लिए उनका यूज नहीं होगा तो फिर यह एक्सपांशन कैसे करेंगे यह पहली बात है दूस्तों लॉंग टर्म के लिए मैं बोलूँगा जिसको अच्छा एक इंवेस्मेंट हो सकता है तो फिर मैं अभी क्यों करूं हो सकता है मुझे और बेटर रेट में मिल जाए क्योंकि अभी के जो इनके जो जिस रेट पर यह आ रहा है वह आल्मोस्ट थायरोकेर के हिसाब का यह जो इसका वैलियोशन बन रहा है तो मुझे इसाब से महेंगा लगता है मुझे चाहूंगा कि यह थोड़ा सा सस्ता हो और वहां जाकर आप इ दूसरा रहा अच्छी कंपनी है इसके साथ में एक ही चीज जो है वह जो मुझे पसंद नहीं वह यह कि यह चोटी कंपनी है और दूसरी कि इसका जो प्राइस वैलियोशन है जिस पर यह अभी लिस्ट हो रहा है वह थोड़ा महेंगा लग रहा है तो मुझे भी यह लगता मार्केट की कंडिशन क्या रहेगी जिसको लेना ले सकता है तो लॉंग तरम में जिसको एक्चुली इंवेस्ट इंट्रेस्ट है वह अभी वह इंवेस्ट कर सकता है शायद 10% 20% का स्टार्ट अप मिल जाए और फिर आगे वह चलता रहा है जो जो सिर्व लिस्टिंग गें इनकी लिए इन्वेस्ट करना जाते हैं उनको शायद बहुत बहुत कोई बेनिफिट होगा यह मुझे इसमें नहीं लगता है तो यह मेरे तरफ से इसकी राय है कि आपको क्या करना चाहिए फिर मैं कहता हूँ मैं सेवी रेजिस्टर्ड या सेवी सर्टिफाइड एनलिस्ट या एडवाइजर नहीं हूँ तो आपका डिसिजन आपके साथ फिर मिलेंगे बहुत जल्ब और कुछ और आईप्यूस के रिव्यूस के साथ में थैंक्यो बाई बाई